इस फिल्म रिफ्यूजी से बॉलेवोड में अपने करियर की शुरुवात करने वाली करीना खपूर आज इंडस्ट्री की टॉप अक्टरस में से एक हैं आज इंडस्ट्री का हर बड़ा डारेक्टिर उने अपनी फिल्म में लेना चाहता हैं खाल ही में करीना ने वीरे दी वेडिंग से परदे पर वापसी की थी इस फिल्म ने बॉक्स आफिस पर अच्छी खासी कमाई की और अब इस फिल्म के बाद बेवो तीन बड़ी फिल्मों में भी नज़र आएंगे जिसमें से दो फाइनल भी हो चुकी हैं पहली फिल्म है गुड नीज़ और दूसरी है तक्त वैसे तो बेवो अपने नाम अभी तक कई रिकॉर्ड कर चुकी हैं लेकिन इसके साथ ही एक अन्यूखा रिकॉर्ड भी है जो उनके नाम पर दर्ज है आपको बता दें कि करीना ने अपनी एक फिल्म में 130 ड्रेसेस पहनी थी और ये ड्रेसेस दुनिया के बड़े बड़े फैशन डिजाइनर ने डिजाइन की थी ये फिल्म थी साल 2012 में आई मदूर भंडारकर की हिरोईन बदा दें कि मदूर भंटारकर की इस फिल्म में करीना कपूर ने माही अरोडा का किरदार निभाया था ये फिल्म तो बॉक्स ओफिस पर कुछ खास रिकॉर्ड नहीं बना पाई लेकिन करीना ने इसमें एक अनोखा रिकॉर्ड अपने नाम जरूर कर लिया बॉलिवुड में अपने 18 साल के करियर में करीना आप तक लगभग 40 फिल में कर चुकी है फिल्हाल करीना कपूर इंदनो मालदी में चुटियां बिता रही है यहां की खूब सूरत तस्वीरे उन्होंने अपने इंस्टाग्राम पर शेयर की है यहां की खूब सूरत तस्वीरे सोशल मीडिया पर खूब वाइरल हो रही है जिसमें वो अपने पती सेफली खान और बेटे तैमूर के साथ पूल में मस्ती करती हुई नजर आई इंडिया बॉलिवुड वाइरल की रिपोर्ट